असलाम अलेकुम आज मैं दूदी दाल बनाने जा रही हूं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं दूदी दाल बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 250 गिराम मसूर की दाल लिए इसको अच्छे से धोकर इसको नितार के लिए और यहाँ पर आदा कप मैंने चने की दाल लिए इसको भी अच्छे से धोकर लिए यहाँ पर मैंने तीन टमाटर को कट करके लिए तीन प्याज है बड डheni की पावडर लियूं अदा चमच ह्ल्दी है अदा चमच जीरा पावडर है अल्दा चमच अक मसाला एक चमच और मसाला है प headline- पेस्ट एक निए दो बड़े चमच है एक दो चमच मैंने घी लिए यह पर तेल लिए बड़ा दो चमच है नमख है आदा चमच अपने टेस्ट के सबसे कम ज्यादा कर सकते हैं मैं और लगेंगा तो मैं दालूंगग टेस्ट करके और जीरा लिए चमच यह अपर मैंने एक तेज बता लियूं दो इलाई चीह तिन डाल जिने की तुकोड़े चार पच काली मिस्च है दो लोंग है पर एसा जिरा लियूं मैंने आधा चमच वन फोट इस पिल मैंने यह पर थोड़ी सी नमक लियूं यह पर और थोड़ी से हल्दी लियूं अलग से औरे इसको अच्छे से लगा कि लखने से हिसको आचलाकर अलडी लगाने से इसको уквол क्या बश्कते बिए च्चे और टेस भी अच्छा आता है थोड़ा सा क्योंधा लगा कर अगे यहां मैं दो गिलास पानी लिए हूँ गरम करके लिए हूँ इसमें मैं मसूर की दाल एट करूंगी दाल को इसमें एट की हूँ इसमें हल्दी एट करूंगी वन फोट इसमें की एट की हूँ नहीं जीरा थोड़ा सा इसमें और चनी की दाल भी ऐसी ही बोयल करके लेना है मैं मसूर की दाल ऐसी ही पका के लेती हूँ आप चाहे तो कुकर में भी लगा सकते मैं चनी की दाल सी कुकर में लगा लेंगी तिन सीटी चनी की दाल भी मैंने कुकर में एट की हूँ इसमें एक गिलास पानी और जीरा और हल्दी थोड़ी से दालके इसको 3 सीटी लेंगे दीमे ऐच में बने देलले ना को या परNow जो अब बड़ा डेक चाली हूं इसमें तेल आट करूंगी तेल अच्छा से गरम होने देंगे तेल अच्छा से गरम हो चुका है मैं इसमें प्यास आट करूंगी प्यास को अच्छा से फ्राय करके लिए ना है कि देख सकते हैं मैं प्यास को अच्छा से फ्राय करके लिए हूं ज्यादा जलाना नहीं है इसको लाल नहीं करना है इसमें प्यास टमाटर एट करूंगी तामाटर को भी अच्छा से भूल लेना है प्यास के साथ में इसमें इसमें हरा मसाला बैट करूंगी अच्छे से भून लेंगे इसको इस पे ढखकर रखके मैं दो तिन एक पे इसको धीमे आच पे रखूंगी ताकि अच्छे टामाटर अच्छे से गल जाए देख सकते हैं टामाटर अच्छे से नरम हो चुके है इसमें मैं हल्दी पाउडर एट करूंगी जेरा पाउडर धनी की पाउडर सासात नमक बयाट करेंगे और व्यक्ता अच्छे से अच्छे से मसालों को भून लेना है मसालों को अच्छे से भून के लिएँ मिने इसमें दूदी को धो के लिएँ अच्छे से वाश करके वापिस से इसको भी अच्छे से भून लेंगे इसको मसालों को अच्छे से भून लेंगे अमबोसी लेंगे तुकड़े यह भी इसमें आठ करेंगे थोड़ा सा पानी भी आठ करेंगे मैं एक जग पानी आठ करेंगे तक है दूदी अच्छे से पक जाए अच्छे से पका के लेना है दूदी को देख सकते मैंने चनी की डाल को मिक्सर जार में इसमें पिसके लिएं एक दम भी बारिक नहीं करना है थोड़ा सा ऐसा दद्दरा रखी हूं मैंने अच्छे मशुर की डाल को भी दाल के अच्छे से थोड़ा दाल के अच्छे से पिस लेना है देख सकते हैं मैं आच्छे से इसको पीस के लिए जाता हूं दाल को अच्छ थंडा करने के बादी Mixer में पिस्टा है तो दाल उड़ती है उसमें से धकन उड़ जाता है chi इसमें मैं इसमें ही एड करूंगी अ जुद्य थोड़ा सा गल चुक है ज्यादा नहीं इसको पकाऊंगी को इस दमी गल जाता है डाल इसमें आट करेंगे रच्छे से मिक्स करके इसमें थोड़ा सा पानी आट करेंगे आपको जितना पतला चाहिए उतना आप इसमें पानी आट कर सकते रच्छे से मिक्स करके लेंगे इसको तेसी डाल बना के देखो बहुत टेस्टी लगती है डाल का पानी होई है आइट करूँगी मैं इसके अंदर दो गिलास पानी आइट की हूँ डाल को पकते हुए पांच मिनट हो चुके है तो सकते हैं माशाला अच्छी डाल बनिये कि यहां पर गरम मसाला पाउडर भी आइट करूँगी गरम मसाला मैंने घर में बनाई हूँ इसमें जाइफालो गरे सब मसाले में वोट टेस्टी बनाये मसाला गरम मसाला मैंने गरम मसाला की रेसिपी शेयर की हूँ आप देख सकते हैं इसको अब घी का कड़ता देंगे तड़का देंगे आदा चमच मैंने पहले आइट की दी और आप यहां दा चमच करूंगी ताकि नमक काम है इसके अंदर तो अच्छे से मिक्स करके लिए इसको देख सकते हैं माशाला कितने अच्छे से दाल हो गई है इसको तड़का दे मैंने तड़का हो चुका है मैं इसमें हैट करूंगी ढाल में देख सकते हैं माशालला डाल बन के तयार हैं दूदी डाल मैं सर्फ करती हूं इसको जीरा राइस के साथ में खाया जाता है वो टेस्टी लगता है साथ में आचार मैं सर्फ करती हूं मैं दूदी डाल सर्फ की हूं जीरा राइस और अचार के साथ में तो आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइक कीजिए कमेंड कीजिए और मेरे चैनल पर नहीं तो जरूर सब्सक्राइक करना दूआओं मियाद रखना लाफी झाल समी रखना झाल सरे और मेरे प्लाइक कीजिए का सूर कीजिए सब्सक्ठी थेयर को पाईक कीजिए — ईro ज foresee